साल की उम्र में यह सब। एक महिला अपनी पंद्रह साल की बेटी के बेडरूम में गई, लेकिन उसे जो नजर आया उसे देखकर सन्न रह गई। हालात यह हो गए थे कि डॉक्टर के पास तक ले जाना पड़ा। हर मम्मी पापा के लिए यह बच्चे अच्छा करे या खराब, इसका पूरा श्रेय हमेशा माता पिता को ही जाता है। बच्चों ने अगर गलत किया तो कहा जाता है कि मम्मी पापा ने अच्छे संस्कार नहीं दिए। अच्छा व्यवहार करे तो तारीफ भी होती है। लेकिन स्कॉटलैंड के ग्लासगो में रहने वाली एक महिला के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में सुनकर कई माता पिता सदमे में आ जाएंगे। महिला ने अपनी पंद्रह साल की बेटी के बेडरूम में जाने के बाद जो देखा उससे सन्न रह गई। हर मम्मी पापा के लिए यह परेशान करने वाली बात है। हर पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे अच्छे से अच्छा संस्कार पाएं। इसके लिए दिन भर उन पर नज़र रखते हैं, दुलारते हैं, डांटते फटकारते भी हैं, लेकिन कई बार बुरी आदतें पता चलने पर हताश भी हो जाते हैं। सोच में पड़ जाते हैं कि ऐसे संस्कार तो हमने दिए नहीं तो फिर ये कैसे। लीन मैकगाया के साथ यही हुआ। अपनी पंद्रह साल की बेटी को लेकर वो बहुत चिंतित रहती थी, लेकिन उन्हें भरोसा था कि बेटी कभी कुछ गलत काम नहीं करेगी। लेकिन एक दिन जब वह बेटी के कमरे में गईं, दरवाजा खोला तो सामने का नज़ारा देखकर हैरान रह गए गईं। बेटी की कहानी सुनकर सब हैरान। डेली मेल की रिपोर्ट के मुताबिक मैकगाया पिछले हफ्ते बीबीसी के वुमेन्स आवर में पहुंची और अपनी बेटी की कहानी सुनाई। उन्होंने कहा, हाल ही में जब मैं अपनी बेटी के बेडरूम में गई तो मैंने सिगरेट वेप देखी। जब मैंने बेडरूम में और तलाशी ली तो मुझे अपनी बेटी द्वारा छिपाई गई ई सिगरेट के लगभग पंद्रह पैकेट मिले। चूंकि ये वॉलेट आकार में छोटे होते हैं, इसलिए इन्हें छिपाना भी आसान होता है। इस बारे में जब मैंने अपनी बेटी से बात की तो उसने कहा, मुझे इसकी आदत है, इसमें निकोटिन नहीं है और आप परेशान न हो। मेरी बेटी यह मानने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थी कि यह एक लत है।